के साथ ऐसी दरिंदगी हुई कि पूरा देश शर्मसार है।
जी।
पूरे देश को कि मतलब महिला, पूरे ये सिर्फ किसी ये किसी महिला डॉक्टर के साथ हुई ये घटना भर नहीं है, ये ये घटना किसी के साथ भी कहीं भी हो सकती है भाई, और कोई भी महिला इसका इस, इस तरह से ऐसे तो शिकार हो सकती है। इसलिए इनको सबक सिखाना जरूरी है और इसके लिए ये, ये आंदोलन उठ खड़ा हुआ है। उस आंदोलन को दबाने के लिए जिस तरह की कोशिशें हो रही है उससे तो जरूर लगता है कि इसके पीछे निश्चित रूप से कुछ बड़े चेहरे होंगे, ऐसा कम से कम लगता है। अब जो सच क्या है वो तो जांच में सामने आएगा। फिलहाल जगदीश शर्मा का रुख करते हैं। जगदीश जी, आपकी पार्टी, आप तो प्रियंका गांधी के भी बहुत करीबी हैं और आपकी नेता कहती हैं कि लड़की हूं लड़ सकती हूं। भाई यहां जो लड़ रही हूं लड़कियां ही तो लड़ रही हैं, और लड़कियों के, के लड़, लड़कियों के लिए ही तो लड़ रही हैं, उन्हीं के सुरक्षा के लिए लड़ रही हैं, उन्हीं के इंसाफ के लिए लड़ रही हैं। यहां पर, यहां पर प्रियंका गांधी का खून क्यों नहीं खौलता? ये सवाल क्यों उनके मन में नहीं आता कि हाँ लड़कियों की इस लड़ाई में जा करके और हमें भी खड़ा होना चाहिए?
रंजीत जी, मैं समझता हूं कि प्रियंका गांधी नहीं, हम सबको इन सब का विरोध करना चाहिए, क्योंकि बेटी तो किसी की भी हो सकती है और कोई पार्टी इसका समर्थन नहीं करती है हर एक समय समय पे और बताते हो जो चल रहा है। और मैं समझता हूं हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी के पास मामला आ गया है, सीबीआई के अंडर आ गया है, एक दो दिन में देखना फांसी हो ही जाएगी। हमें थोड़ा इंतजार करना चाहिए।
हम्म।
कातिल को पकड़ लिया, मुलजिम को पकड़ लिया और हंड्रेड परसेंट हमारी ये जो सरकार है, बाहुबली सरकार है, फांसी देगी। मैं समर्थन करता हूं अपने प्रधानमंत्री जी का, बस इंतजार कर रहा हूं कि दोषी को छोड़ना नहीं है, किसी कीमत में नहीं छोड़ना है। और हम सब चाहते हैं, ममता भी रोडों पे है, बीजेपी भी रोडों पे है, सभी रोडों पे, तो किसी कीमत में इस पर फांसी होनी चाहिए। पूरे देश के ही डिमांड है, राजनीति नहीं कर रहे हैं क्योंकि मामला बेटी से जुड़ा है।
अरे वो तो कोर्ट तय करेगा, वो तो कोर्ट तय करेगा, वो कोर्ट तय करेगा जगदीश शर्मा। सवाल तो जांच को लेकर है, और जांच को लेकर सवाल यह है, जांच को लेकर सवाल यह है कि kolkata पुलिस ने इस जांच को, इस जांच को गलत दिशा देने की कोशिश की।
नहीं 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 भाई, नहीं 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 रंजीत जी नहीं, रंजीत जी नहीं, रंजीत जी प्लीज, रंजीत जी नहीं, र,
kolkata पुलिस ने एक गैंग रेप की घटना को रेप बताने की कोशिश की। kolkata पुलिस ने एक मर्डर की घटना को सुसाइड बताने की कोशिश की।
रंजीत जी,
भाई सवाल उसको लेकर उठ रहे हैं जगदीश शर्मा, इसका जवाब क्या है?
रंजीत जी, र, र, रंजीत जी, हमारी सीबीआई बहुत काबिल है और काबिल प्रधानमंत्री है।
हम्म,
अगर kolkata पुलिस ने ऐसा करा तो उनको भी पकड़ेगी, छोड़ेगी थोड़ी।
Kolkata, Jagdish Sharma, Jagdish Sharma, law and order क्या प्रधानमंत्री का मामला है क्या?
पर मेरा मानना यह है कि हम सबको भी इंतजार करना चाहिए, हम इंतजार करना चाहिए। मुझे पता प्रधानमंत्री को फांसी देंगे।
कमाल है, कमाल है जगदीश शर्मा।
अरे भाई, जब सुनो, जब आप बुलडोजर चढ़ा रहे हो लोगों के घर पे, ये क्या मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री का मामला है?
भाई अगर, अगर
देखिए आप फिर फिर आप, मुझे लगता है, मुझे लगता है रंजीत भाई, आप अखिलेश जी से, राहुल जी से, प्रियंका जी से, ममता जी से खपा है, नाराज है।
नहीं नहीं तो, तो जगदीश शर्मा जरा जो हाई कोर्ट, जो kolkata हाई कोर्ट ने कहा, kolkata हाई कोर्ट ने जो बंगाल सरकार के बारे में कहा, पश्चिम बंगाल सरकार के बारे में जो kolkata हाई कोर्ट ने कहा, उसी पर दो लाइन बोल दीजिए कि भाई ये सरकार के यहां ऐसा लगता है कि सारी स्टेट मशीनरी फेल हो गई।
रंजीत जी आपने,
उसने कहा कि kolkata पुलिस तो सबूतों के साथ भी छेड़छाड़ कर सकती है। इस तरह के ऑब्जर्वेशन है जगदीश शर्मा।
रंजीत जी आज तो आ, रंजीत जी, रंजीत जी रं, रं, रंजीत जी आज तो आज तो मैं आपका समर्थन कर रहा हूं। बस जब उत्तर प्रदेश में बुलडोजर चला के सरकार बदला ले लेती है, घर तोड़ देती है, वो भी तो सरकार का ही काम है, कोर्ट का थोड़ी काम है।
हम्म
तो कोर्ट तो है कहां, कोर्ट तो बेचारा देख रहा है मुखदस बन के क्या हो रहा है देश में।
हम्म।
हमारे बाहुबली प्रधानमंत्री से देश को उम्मीद है। पूरी भारतीय जनता पार्टी के नेता जिस तरह से रोड पे, मुझे लगता है एक दो दिन में फांसी हो जाएगी और होनी भी चाहिए। इस बात का आपको भी समर्थन करना पड़ेगा।
जगदीश शर्मा जगदीश शर्मा यही कह दीजिए कि भाई बंगाल बंगाल में हमारे साथी का मामला है, हम नहीं बोल पाएंगे, हमसे नहीं
किसी ऐसे दोषी अत्याचारी को नहीं छोड़ रहा है, हम प्रधानमंत्री के साथ हैं।
रंजीत जी thirty second,
बोला जाएगा। हमारा हमारा गठबंधन धर्म कहता है कि ऐसे ऐसे मुद्दों पे मत बोलो।
भाई हम क्यों बोलेंगे? बंगाल में हमारी बेटी का मामला है।
आप बोल दीजिए ना भाई, जनता समझ लेगी, आपकी मजबूरी समझ लेगी।
बंगाल देखिए, बंगाल बंगाल में हमारी बंगाल में हमारी बेटी का मामला है और आप जिस तरह से बात कर रहे हैं, आप तो सोच रहे हैं कि ममता ने रेप कर दिया। अगर ममता ने भी कर दिया तो फांसी होनी चाहिए, हम नहीं समर्थन करते। ममता की पुलिस इंक्वायरी करी थी, सीबीआई पे चली गई है, ममता नहीं दे पाई फांसी, पर हम फांसी की डिमांड तो करिए और मैं समझता हूं बहुत जल्दी फांसी होने वाली पूरा देश देखेगा।
या कुछ भी कुछ भी आप कुछ भी बोल रहे हैं ना जगदीश शर्मा। नहीं नहीं, मैंने मैंने जो आप कह रहे हैं ऐसा मैंने कुछ भी ना कहा, कुछ भी नहीं कहा और ऐसा और ऐसा इशारों में भी नहीं कहा।
नहीं नहीं, मैं ठीक बोल रहा हूं, मैं आपकी भाषा बोल रहा हूं, आज मैं आपकी भाषा बोल रहा हूं
आप गलत समझ रहे हैं। मैंने जो कहा, मैंने जो कहा वो स्पष्ट तौर पे कहा, कोई छुपा के नहीं कहा, कोई इशारों में नहीं कहा।
भाई। मैं तो कह रहा हूं,
और मैंने ये कहा, मैंने ये कहा कि भाई जिस तरीके से, जिस तरह की, जिस तरह की दरिंदगी हुई उस बेटी के साथ और उसको इंसाफ दिलाने की जो बड़ी लड़ाई चल रही है, उस लड़ाई को दबाने की कोशिश हो रही है, उसका गला घोटने की कोशिश हो रही है, गुंडे खड़े किए जा रहे हैं प्रदर्शनकारियों के खिलाफ। ये ये कौन कर रहा है? ये कौन कर रहा है? ये सवाल है जिसका कि जवाब न ममता के पास है और ना आपके पास।
मैं यही मैं यही तो क्या रंजीत भाई, मैं यही तो कह रहा हूं, आप र, मेरे पास है, मेरे पास है, मैं यही तो कह रहा हूं, थोड़ा वेट करिए, सीबीआई आ गई है, गुंडे भी नहीं बचेंगे, पुलिस भी नहीं बचेगी।
हाँ, क्या है?
अगर ममता ने रेप करा है तो वो भी नहीं बचेगी और बचनी भी नहीं चाहिए।
हाँ,
ये तो आप मानते हैं, मैं आपके समर्थन में बोल रहा हूं, अपनी बेटियों के बारे में बोल रहा हूं, बेटी किसी भी हो, सबकी बेटी एक समान
कुछ भी आप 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 क्या क्या बोल रहे हैं, आप
Ranjit ji thirty
होती है, ऐसा
खुद भी सोचिए।
seconds please, Ranjit
अत्याचार हुआ तो छोड़ना नहीं है।
ममता काले, ममता काले Janardan, अब माफ करिएगा, जगदीश शर्मा आज,
ji thirty seconds,
आप आप,
Ranjit ji thirty seconds जी
Jagdish Sharma अपने अपने आपे में नहीं है आज, आज कुछ भी बोल रहे हो।
आप समझ नहीं पा रही है।
ममता काले, हाँ
जी।
हाँ, हाँ, मैं सच्चाई जो बोल रहा हूँ, जो आप सुनना चाह रहे हैं, आज मैं वो बोल रहा हूँ।
मुझे मुझे रंजीत जी बस मुझे तीस सेकंड चाहिए। सबसे पहली बात मैं ये बोलना चाहती हूँ, सबसे पहली बात मैं ये बता देना चाहती हूँ, जो भी ये महानुभाव हैं कि इनकी वो दीदी क्यों नहीं निकली है जो लड़की हूं लड़ सकती हूँ बोलने वाली हूँ मार्च पर, क्यों नहीं वो वेस्ट बंगाल के अंदर गई है? भाजपा तो है सड़क पर, इनकी दीदी क्यों सड़क पर नहीं है? श्रीमती सोनिया गांधी जी क्यों सड़क पर नहीं है?
अरे देश के प्रधानमंत्री मोदी हैं, देश के प्रधानमंत्री मोदी, दीदी कोई प्रधानमंत्री है, दीदी कोई प्रधानमंत्री है।
पहली बात। दूसरी बात, बिल्कुल सीबीआई काम करेगी, फांसी मिलेगी जिसको बचाने की इंडिया अलायंस कोशिश कर रही है। जगदीश जी मैं आपके बीच में नहीं बोली थी, महिलाओं की बात है, शर्म कीजिए, महिलाओं के बारे में बात हो रही है, चिल्लाइए मत, कृपया चिल्लाइए मत, संवेदनहीनता मत दिखाइए।
नहीं मिलेगी मैडम, नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी, झूठ मत बोलो, नहीं मिलेगी, झूठ मत बोलो, नहीं मिलेगी। हम तो चाहते हैं फांसी मिले, पर नहीं मिलेगी।
आप भी, आप भी किसी के पति हैं, आप भी किसी के पिता हैं, आप भी, आपकी भी कोई मां है।
मैं बता रहा हूं आपको, मैं बता रहा हूं आपको, आप जो झूठ बोलती बैठ कहते फांसी नहीं मिलेगी।
थोड़ा सा शांति रखिए, थोड़ा शांति रखिए, इस तरीके से संवेदनहीनता मत दिखाइए, इस तरीके से एक महिला के जीवन के ऊपर, उसके दुराचार के ऊपर गंदी और घटिया राजनीति मत कीजिए।
हम कह रहे हैं फांसी दो, हम कह रहे हैं फांसी दो। मेरी तो आप बहन हो, आपके साथ ये काम हो जाए तो दुख तो होगा ना मुझे।
आप, आप शर्म कीजिए आप जगदीश जी, इस तरीके से आप चिल्ला रहे हैं, जब आप बोल रहे थे मैं आपके बीच में नहीं बोल रही थी।
अरे आप मेरी बहन है, अगर आपके साथ ये हादसा हो जाए तो मुझे दुख होगा। फांसी दो, फांसी दो।
यह राजनीतिक विषय नहीं है, ये राजनीतिक विषय नहीं है, ये एक औरत का विषय है, एक महिला के साथ एक गैंग रेप का विषय है।
नहीं, फांसी दो। आप प्रियंका गांधी के लेवल की नहीं है, आप मेरे लेवल के मेरे से बात करो।
इसलिए आप इस तरीके से चिल्लाइए मत, चिल्लाइए मत, आप शर्म कीजिए।
आप प्रियंका गांधी के लेवल की नहीं है, आप मेरे लेवल के
हाँ।
बिल्कुल फांसी
मेरे से बात करो,
ठीक है।
होगी और जिसको इंडिया अलायंस बचा रहा है उसको फांसी होगी।
आप मेरे से बात करो। आप क्या प्रियंका गांधी का नाम लेती है?
रंजीत जी इनको चुप कराइए।
ठीक है
रंजीत जी
प्रियंका गांधी का चेहरा
ठीक है ठीक है
ये
जानती है आप?
ठीक है।
क्या किस प्रकार से बात
एक मिनट
प्रियंका गांधी का
कर रहे हैं?
रुक जाइए, मैं जरा, मैं मैं सुब्रत मैं मैं सुब्रत मुखर्जी के पास जाता हूँ।
चेहरा जानती है आप? आप झूठ बोलती हैं,
सुब्रत
रंजीत जी,
झूठ नहीं चलेगी यहाँ पे।
सुब्रत जी, प्रोफेसर
रंजीत जी, रंजीत जी
आपका लेवल मेरे लेवल का है।
सुब्रत सुब्रत मुखर्जी, मैं मैं आऊँगा।
मुझे थर्टी सेकेंड चाहिए। रंजीत जी मेरी बात खत्म नहीं हुई है।
अच्छा ठीक है, ममता काले बीस सेकंड में बात खत्म करिए। हाँ हाँ मैं आता हूँ, सुब्रत मुखर्जी आपके पास आता हूँ मैं।
हाँ जी।
हाँ।
रंजीत जी मैं सिर्फ मैं एक, एक सच्चाई याद दिला, मैं एक, एक दो फैक्ट्स हैं रंजीत, रंजीत जी।
हम्म
एक जो यहाँ पे जो डॉक्टर घोष हैं, इस कॉलेज के जो प्रिंसिपल हुआ करते थे वहां पर, उन्होंने ये बोला था कि उस लड़की को रात में अंधेरे में अकेले नहीं घुसना, घूमना चाहिए, युवाओं को अकेले नहीं घूमना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
कट्टू, मैं आज पूरे देश को Congress की भी सोच याद दिलाती हूँ। स्वर्गीय श्रीमती शीला दीक्षित जी जब दिल्ली की मुख्यमंत्री थी, एक पत्रकार हुआ करती थी Soumya Ranganathan, if I am not wrong, उनका भी मर्डर हुआ था दिल्ली के अंदर।
बिल्कुल
और तब शीला जी ने क्या बोला था कि यहाँ पर दिल्ली के अंदर लड़कियों को अकेले आठ बजे के बाद नहीं घूमना चाहिए। ये इंडिया अलायंस के नेताओं की सोच है महिलाओं के बारे में, उनको सुरक्षा नहीं देंगे, और ये रेपिस्ट के साथ खड़े हो जाते हैं और लड़कियों को सलाह देते हैं कि आठ बजे के, के बाद आप घर में घुसो।
ठीक है, हाँ ठीक है, सुब्रत
और उसके बाद जगदीश जी जैसे लोग आकर के चिल्लाते हैं, चीखते हैं, महिलाओं के दुराचार व्यभिचार पर गंदी और घटिया राजनीति करते हैं।
हाँ हाँ हाँ
अगर सच्चाई बोली जाए तो इनको मिर्ची लग जाती है।
अरे आपकी झूठ के खिलाफ चिल्ला
हम्म
शर्म आनी चाहिए इन लोगों को भैया, शर्म आनी चाहिए इन लोगों को।
रहा हूं मैं। आप मेरी बहन है, कल को आपके साथ यह हादसा हो गया तो मैं फिर भी चिल्लाऊंगा, मैं फिर भी
ठीक है ठीक है
अरे शर्म,
चिल्लाऊंगा।
ठीक
आप, मैं, मैं आपकी
आप
है ठीक है ठीक
बहन हूं,
प्रियंका गांधी से
है,
मैं
बात मत करो, मेरे से बात
एक मिनट,
आपकी बहन हूं,
करो।
मैं सुब्रत मुखर्जी के पास, ठीक है,
तो भाई जो मरी है वो भी आपकी
आपका स्टेटस नहीं है
प्रोफेसर
बहन थी,
प्रियंका गांधी के लेवल
सुब्रत मुखर्जी के,
तो वो भी
का,
एक मिनट,
आपकी बहन थी।
आपका
हो गया हो गया
उस बेचारी
स्टेटस नहीं है प्रियंका गांधी के लेवल
ममता काले
के बारे में तो चिंता कर
का।
ममता काले, हाँ
दीजिए, उसकी राख भी अभी तक ठंडी नहीं है, उसकी चिता ठंडी नहीं हुई और आप
हम मेरी बहन है, आप भी मेरी बहन
हाँ
राजनीति कर रहे हो।
हो, आप भी मेरी बहन हो।
हाँ, सु, सुब्रत मुखर्जी, जब जब हो गया हो गया जगदीश शर्मा आपके पास, ठीक है ठीक है, आऊंगा मैं फिर।
हमें दुख है, हमें आपकी भी चिंता है, आप भी मेरी बहन हो।
सु, सुब्रत मुखर्जी, मैं तो आपसे सिर्फ ये पूछ रहा हूं, ये पूछ रहा हूं, नहीं एक एक सवाल का छोटा सा जवाब दीजिए सर।
देखिए, पहले पहला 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 चीज देखिए,
मैं पूछ रहा हूं कि ये जो ये जो ये जो ये जो ये जो गुंडे गए थे कल, ये जो गुंडे गए थे कल वो प्रदर्शन को रोकने के लिए, हाँ, जो मैं वही तो पूछ रहा हूं कि जो कल जो प्रदर्शन में गुंडे गए थे उसको रोकने के लिए, उनको वो उनकी पहचान उनकी पहचान क्यों नहीं की गई, उनको क्यों नहीं रोक पाई आपकी पुलिस?
नहीं नहीं, आप इन लोगों को इतना मौका दीजिए तो मुझे भी तो दो मिनट दीजिए। फैक्ट और फिक्शन में बहुत फर्क होता है। एक मिनट, हाँ गए थे तो वो तो गलत था, वो तो पुलिस करेगी, पुलिस काम कर रही है। बारह लोगों को आइडेंटिफिकेशन हो गया, नौ लोग, एक मिनट, नौ लोग, सुनिए, नौ लोग अरेस्ट हो गए, सारा कुछ हो रहा है।
हम्म हम्म
आप जो ये लोग बोल रहे हैं सारे गलत है, गैंग रेप का कोई सवाल अभी तक है नहीं।
हम्म
देखिए, पहले ये है क्या फैक्ट्स चाहते हैं, फिक्शन चाहते हैं, और दूसरे तरफ आप कैंगारू कोर्ट चाहते हैं या क्या एक पूरा प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो।
हम्म हम्म
कंप्लीट हो तब बुलाइए ना आप मुझे, तब देखिए ना क्या हुआ है।
हम्म
आपने जितना बोला है मुझे लगता है नब्बे प्रतिशत झूठ है, और आपने भी ठीक तरह कंडक्ट नहीं किया क्योंकि आप पहले ही ममता को दोषी कर रहे हैं। ये गलत है,
How can he say this?
हम्म
ऐसे नहीं करना चाहिए।
How can he talk like this?
आपका एंकर का काम है कि
दोषी नहीं सर, सवाल मैंने खड़े
नहीं,
आप सीधा दिशा
किए हैं,
आपका चीफ
दिखाइए।
मैंने सवाल
मिनिस्टर बोल रहा है
जय
खड़े किए हैं,
कि 48
हिंद।
वो सवाल जिसका जवाब Mamata
आवर्स में
सवाल
Banerjee को देना ही
फांसी देने के लिए
आपने नहीं खड़ा, आपका
चाहिए। और आप कह
आपको
टेंटेड था,
रहे हैं कि नौ लोगों को
कैंगारू कोर्ट का बात बोल ही नहीं
आपके आपने
गिरफ्तार किया गया,
सकते यहाँ आके।
आप आपने सवाल ठीक तरह नहीं।
आप कंगारू कोर्ट नहीं कर सकते।